Welcome back to my channel once again आज किस वीडियो में आप से बात करने वाला WhatsApp के रिगार्डिंग अगर आप WhatsApp चलाते हैं वहाँ पे आप किसी भी अपने फ्रेंड को या Business Message या किसी को भी Message लीफ करते हैं Unfortunately आपने जो Message भेजा जो Text Format में आपने जो Type करके भेजा है उसमें आपका कोई Mistake हो गया हो या By Mistake ली उसमें कुछ आप से गलती हो गया और आप चाहते हैं कुछ Message को Correction करने के लिए Edit करने के लिए तो कैसे आप कर सकते हैं तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे वहाँ मैं आपको बताता हो बिना देरी की हो है इसी बीच आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले और साथ में मेरे वीडियो को लाइक कोमेंट और शेर करना ना बूले तो फाइनली आपको जाना अपने वाटसप पे जिस तरह आप जाना नॉर्मली किसी को Message लीव करते हैं आपके यहां पर वाटसप प्याने के बाद में यहां पर फॉर जांपल आपको किसी भी फ्रेंड को आपको Message लीव करना है तो इसमें जाई है Message में जाई है यहां पर फॉर जांपल मैंने इसको लिखके भेज दिया My name is Z और इसको Message भेजने के बाद में आपको बाद में Realize हुआ कि इसको Actually मुझे कुछ और लिखके भेजना था बट बाइ मिस्टेकली मैंने कुछ और Message इसको लिखके भेज दिया तो यहां पर आपको Message को आप Correction कर सकते हैं Edit कर सकते हैं Simple आपको जाना है इसको आपको Select करके रखना है आपको जाना थिरी डॉट के Option पर यहां पर देखिए कर तीसरा एक Option मिलेगा Edit करने का Option पर यहां पर फिर से इसको आप Edit करके वापिस से एक Refresh करके आप Message इसको आप भेज सकते हैं मैंने यहां पर लिख दिया My Name is Mujahid तो यहां पर मैंने My Name is Mujahid लिखके इसके अलाव अगर आपने कोई Message होगा ना भेजा है आप चाहते हैं इस Message को Delete करने के लिए वापिस रोल बेक करने के लिए इसको Simple इस पर टैप करके रखना इसको आप जैसे आप Delete करोगा यहां पर एक Option आएगा Delete for Everyone या Delete for Me अगर आप सब के लिए करना चाहते है Simple Delete for Everyone कर दीजे आपका Message डिलीट हो जाएगा तो कुछ इस तरह आप WhatsApp पे किसी भी Message को भेज़े हुए को आप Delete कर सकते हैं मिलते हैं तब तक लिए नेस्ट वीडियो में Keep Watching, Keep Supporting and Thank you so much for watching my वीडियो